हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ग्रीन टेक शोलुशन में तो दोस्तों आपको आज दिखाने जा रहे हैं अलग लगता रहे कि रहे फर्ष विकल इंसुलेटेड कंटेनर तो दोस्तों यह जितनी भी गाडिया बनी हुए हैं यह टेंप्रेचर के लिए और यह लास्ट में इदर भी एक खाली रेफिजेटीट बोक्स बना हुआ है तो दोस्तों आज हमें इन सभी बोक्सों के विबारे में आपको डिटेल्स अलग अलग बताने जा रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको यह वाली गाड़ी लेते है यह वाली गाड़ी जो इस पर यह यूनिट लगा हुआ है यह हमारा खुद की मैनिफेक्ट्रिंग है ग्रिन टेक सोलुशन का यूनिट लगा हुआ है यह यूनिट दोस्तों जीरो डिग्री टेंप्रेचर के लिए बनाया गया है और दोस्तों जो यह इनिसलेटीड बोक्स जो यह बोक्स बना हुआ है यह पूरा स्टील बोडी में बना हुआ है यह 80 mm पे इंसलेशन थिकनेस इसकी बोक्स की और यह अपना डेरी प्रोडक्ट के लिए दूद दही अपना दूद दही के लावा एक्स वगेरा के लिए बना हुआ है दोस्तों यह कंटेनर और इसके आउटर फ्रेम है सारा एमेस बोडी है यह वाली जो गाडियां है यह वाली गाडी रेफ्रिजेट्ड कंटेनर आइसक्रीम के लिए बना हुआ है इस कंटेनर की जो थिकनेस है वह 120 mm है और इसमें आगे से दिखाएंगे हैं आपको भी इसमें जो युनिट लगा हुआ है कर जो प्लांट लगा हुआ है करियर गा प्लांट लगा हुआ है माइनस 20 तेम्प्रेचर के लिए बहुत बढ़ीया प्लांट है बिल्कुल 1st क्लास इसमें प्लांट में किसी प्रकार की कोई भी दिकत प्रेशानी नहीं है इसकी पूरी जो इंसूलेटिड कंटेनर इसकी तीन यह देखो यह डेरी प्रोड़क्ट के लिए है दूद दही के लिए उसके लावा केक्स पेस्टी पेटी वगेरा के लिए गाड़ी बनी हुई है एक बार अंदर मसीन दिखाना एसमें यह जो मसीन दोस्तों यह हमारी खुद की ग्रीन टैक की है ग्रीन टैक सलूशन की मशीन है इसके इंदर इसमें हम निए ठर्मोंकिंग केरियर वैल्यों मदर शन हर तरह का प्लांट लगा सकते हैं के कमर्चिएल वीकल है, कमर्चियल वीकल पर जिरो ड्गरी